See, I don't know his personal life. Show से पहले मैं उसे कभी नहीं जानती थी, ना मैंने उन्हें कभी देखा। एंड एक और चीज़, मैं उन्होंने मेरे बारे में मुझे मीडिया राउंड में पता चला था कि उन्होंने बोला था कि ये अपना डूबता करियर बचाने आई है। तो मैं इस चीज़ पे ज़रूर एक चीज़ बोलना चाहूँगी कि डूबता करियर का तो मुझे पता नहीं, लेकिन हाँ मैं यहाँ से अपना करियर ज़रूर बना के जा रही हूँ। तो उनके लिए मैं उन्हें ये जवाब देना चाहूँगी कि सर अगर आपका करियर बना बनाया था तो आप इस शो में आए क्यों? फर्स्ट ऑफ ऑल आप भी तो अपना करियर बनाने आए हैं ना। तो उनको ये चीज़ ज़रूर बोलना चाहूँगी। और उन्होंने एक और चीज़ बोली थी जो मुझे मीडिया राउंड में पता चली कि, अ, विशाल और इन जैसों को तो मैं काम पे रखता हूँ। तो, अ, सर, अ, प्लीज़ काम पे रखिए, लुकिंग फॉर वर्क।
मंजिलें उन्हीं को मिलती है जिनके सपनों में जान होती है। पंख से कुछ नहीं होता, हौसलों से उड़ान होती है। सो, आज के विनर जो है सना मकबूल, उनके बारे में भी लोग ऐसी ही बातें करते थे कि uh, ये तो अपना इमेज ठीक करने के लिए आई है और ऐसे ऐसे लोगों को तो मैं काम पे मैं रखता हूँ। सो, आपने आज देख लिया कि उनके हौसलों में उड़ान थी, सो आज वो इस uh, मंजिल को अपने पास पाए हैं। नमस्कार my YouTube family and welcome to my channel. I hope you are all doing well. और लास्ट आपने मेरा वीडियो देखा होगा जो कि मैंने Bigg Boss से रिलेटेड बनाया था और आप लोगों ने काफ़ी पसंद किया उसे। सो uh, ऐसे ही मुझे सपोर्ट करते रहिए, मैं आप आपके लिए अच्छे अच्छे वीडियोस लाती रहूँगी। सो, आज हम बात करने वाले हैं सना मकबूल खान के बारे में। सो, uh, मैं क्विकली आपको बता देती हूँ कि वो कौन है, कहाँ से रिलेट करते हैं और उन्होंने अप, अपने करियर में Bigg Boss में आने से पहले क्या-क्या किया है। सो, ऐसा नहीं है कि वो Bigg Boss में फ़र्स्ट टाइम uh, मतलब uh, किसी रियलिटी शो में आए हैं। उन्होंने 2009 से ही अपना करियर स्टार्ट किया था, एक रियलिटी शो था। उसके बाद उन्होंने सीरियल्स में भी काम किए, हिंदी सीरियल्स में, और वहाँ पे भी अच्छे खासा उनका ये था तजुर्बा रहा है। और उसके बाद उन्होंने खतरों के खिलाड़ी 11 में भी पार्टिसिपेट किया था। और वैसे उन्होंने तमिल एंड तेल, तेलुगु फिल्मों में भी काम किया है। सो काफ़ी फेमस रह चुके हैं वो। और आज जब वो विनर हुए तो मुझे बहुत अच्छा लगा। आ, मैं उनको स्टार्टिंग से ही फॉलो कर रही हूँ, उनको वोटिंग भी मैंने किया था। सो, मेरे दो तीन ही कंटेस्टेंट थे जो बहुत ही फेवरेट था और मैं चाहती थी कि उनमें से ही कोई विनर हो। सो, उनमें से सना मकबूल आ, एक हैं। जैसे कि उन्होंने एक, मैं आपके साथ वीडियो शेयर कर रही हूँ, उसमें उन्होंने बोला कि घर वालों में ना ऐसे दो कैटेगरी में बट चुके थे, जैसे कि चार जन की एक ग्रुप अलग थी और छः सात जन की ग्रुप एक तरफ थी। सो, उनको मतलब काफ़ी परेशान भी किया जाता था और सब लोग बोलते थे कि ये डिज़र्विंग नहीं है, कि ये आ, विनर हो या इस शो में भी डिज़र्व नहीं करते हैं रहने के लिए। सो, उन्होंने आज साबित साबित कर दिया कि आ, किसी का कुछ भी आपके प्रति जो भी नज़रिया हो, अगर आपका फोकस पता है आपको कि आपको क्या करना है और आप उसी उसमें जब आगे बढ़ते जाते हैं तो आपको आपकी मंजिल ज़रूर मिलती है। और एक बहुत ही फेमस डायलॉग भी है कि अगर आप शिद्दत से जिस चीज़ को चाहें तो पूरी कायनात मिल आ जाती है साथ में आपको वो चीज़ दिलाने के लिए। सो, उन्होंने वो चीज़ साबित भी कर दिया आज कि वो आज विनर हो गए और बहुत ही अच्छा लगा। वहीं पे लोकेश को भी आई थिंक जो पूछते हैं ना कि आपको ये प्राइज़ मनी चाहिए या आप शो में रुकना चाहते हैं, तो लोकेश को आई थिंक कार मिला है, उन्होंने दिया है। और आ, मुझे काफ़ी अच्छा लगा। आप लोगों को कैसा लगा प्लीज़ मुझे बताइएगा कमेंट के थ्रू कि कौन-कौन लोग किसको किसको सपोर्ट कर रहे थे। और आ, आपका आज का वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। एंड uh, मेरे अगर चैनल पे आप लोग नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो मैं आपके लिए लाती रहती हूँ। सो, आज के लिए इतना ही। Thank you so much.